मेरी आवाज आ रही है अनकेडमी के UPSC, CSC, Hindi Optional Platform पे आप सभी का स्वागत है इंडिया का Largest Learning Platform जहाँ पर आपको मिलते हैं डेली, Live Classes, Live Test, Quiz, एक Structure Course और एक Unlimited Access एक Subscription पे जी हाँ अधि आप अनकेडमी के Subscription को लेते हैं तो आपको ये सारी सुविधाय मिलती है तो आज ही अनकेडमी के इस Learning App को डाउनलोड केजिए जी हाँ, इस एप के माधियम से आप सारी Special Classes जो मैंने लिया हुआ वो भी आप देख सकते हैं और बहुत सारे courses available हैं, वो सारे वीडियो आप इस platform के माधियम से देख सकते हैं ये बरबारे में हैं, आप जो लोग अभी तक टेलिग्राम चैनल जोईन नहीं किये हैं, ये मेरा Link है इस Link के माधियम से आप टेलिग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां से आपको उस वी से संबंधित सारे कंटेंट और आज जो मैं क्लास लेने वाला हूँ, इस क्लास के बाद आपको PDF जो भी है, वो मैं इस क्लास की जो भी PDF है, वो मैं आपको इस टेलिग्राम चैनल के माधियम से आपको प्रवेट करवा दूँगा, तो An Academy आपको लाए है, धेर सारा कोर्से, UPSC, CAC के तया जल्दी हाइक होने वाला मैं कल बताया था कि 20 अक्टूबर के बाद प्राइस में बढ़ोतरी होने वाली है, यानि कहिए ऐसा नहों कि 10 अदिपावली के बाद आप सोच रहे हो लेने के लिए और तब तक प्राइस बहुत महेंगा हो जाए, अभी आपके पास अंतिम मौका है, आप मेरा कोड यूज करो, AVI-01 और Unacademy के एक साल, दो साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, या इकोनिक सब्सक्रिप्शन है, मैं बता दो हूँ, फिर से की 20 अक्टूबर से प्राइस बढ़ने वाला है, तो इस बात को आप हमेशा रिमाइंड केह रहे, कहीं ऐसा नहों कि आपको जादा पैसा खर्च करना पड़े, तयारी करना है, तो इसके लिए बहुत जरूरी है, तो आईए, आज हम अपने कलास में सभी को स्वागत करता हूँ, सभी लोग को मेरा प्यार भरा नमस्कार, कैसे हो सभी लोग, बिल्कुल, देखिए, आज नूरी खान का फर् नहीं, उम्मीद मत छुड़ी नूरी, उम्मीद पर दुनिया कायम है, है न, बिना उम्मीद का ये संसार चल ही नहीं सकता है, हम और आप सभी क्या है, एक प्रेम भाव, एक उम्मीद, एक सदभाव, एक समरस्ता, एक सालीन, ता एक विनमरताइन आधार पर जीवन जी रहे और वास्तों में यही खुबसूरती है जीवन की, थैंक यू, थैंक यू, बिल्कुल मैं बढ़िया हूँ, आप लोग की जो लगतार मेरी क्लास में बने रहते हैं, उससे मुझे वेलकम मिलता है, तो मैं जो पढ़ा रहा हूँ, सबको समझ बारा है, कर जो पढ़ा हमने, कै कैसा लगा, चलिए किसी ने बताया तो बहुत अच्छी बात है, आप बिल्कुल क्लास कीजिए, जो प्रिवियस सारे जो वीडियो हैं, आप उसको पर देखिए, ठीक है, मैं क्लास पर आता हूँ, कल हमने जो पढ़ात एक बात देखना, मैं भी रिपीट करवा दूँगा, ठीक है, सबसे पहले हम अपना जो हमारा दैनिक क्या होता है, कि पांच नए सब्द और दो मुहारों पर हम बात करते हैं, हमारे कलास की विसेज़ता है, सुरुवात से पहले हम, सबसे पहले हम मुहारों पर आते हैं, जरा मुहारे देखिए सभी लोग, और मुझे आला क्या है ठंडी आग में जलना ध्यान देना थोड़ा सा इसका विमर्स उल्टा है ध्यान देना ठंडी आग जरूर रहे लेकिन वह अंदर से ठंडी नहीं है ठठेरे की बिल्ली ना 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 कलत कलत बस नहीं देखो इसका होता है देखो प्रेम में की बर क्या होता है सनयोग की अवस्ता होती है हम लोग पढ़ेंगे जब हम लोग रीती काल भक्ती काल माएंगे तो सनयोग बियोग की अवस्ता आती है तो इस बियोग की अवस्ता हम क्या कहते है विरह भी कहते है विरह में जलना तो विरह अगनी, जो विरह की अगनी होती है न, उसको भी ठंड याग में जलना कहते हैं, जिसमनाई का उस ठंड याग में जलते रहती है, ध्यान देना, उसे कहते हैं ठंड याग में विरह में जलना, विरह अगनी, समझे न, एक भोचपूरी में कहावत है, ध्यान देना, कि जो सर्फ होता है, नाग होता है, नागिन होता है, उसके सिफ दंत में वीस होता है, लेकिन जो विरहिन की आग में जलती है, उसके हर अंग में वीस होता है, मतलब अभिप्राय समझें वह वीश नहीं काटने वाला मतलब एक विमर्स है साहित का तो साहित के विमर्स है बिल्कुल संध्या कल की और आज की दोनों क्लास की में पूरी स्लाइड है ना करीब चो मतलब लोह की काम करता है बनाता है पिलकुल तो देख ना इसका अभी प्राय क्या है कि कि वर हम लोग छोटी सी आवाज में ध्यान देना यानि कि थोडी सी आहट पर थोड़ी थोड़ी सी hasta पर जग जाना या सतर्ख हो जाना या कि बुली ते हुए जैसे ही थोड़ी सी आए ने उड़े जाती है तो अभी प्राहि है कि थोड़ी सी फ taught p ka जग जो जाना इस लिए कि कहता एक बहुत अची किताब है बोलाना थिवारी की है बहुत मोटी किताब है लेकिन ठीक है उनकी किताब आ पढ़ सकते हो मुहुहुरक उन पुनिने लग से कता मिलती नहीजल दिमार्किट में वह बहुत width IS अब हिंदी में और अपना वीमस बढ़ाना चाहते हैं बहतर सीखना चाहते हैं उसके लिए है न राधे राधे रश्मी राधे राधे जी सभी लोग प्रेम से बुलिए सभी लोग राधे राधे हलाकि हम आज राधे राधे की जगे हम क्या बोलेंगे राम राम आज हमारे लिए राम है चलिए ठीक है तो मैं आगे बढ़ू हूँ बच्चों बहुत अच्छी बात देखिए किसी के पास एक किताब है बिल्कुल चलिए अब पांच सब्द देखिए अब बताईए इसमें से कोई ऐसा सब्द है जो आप कभी नई सुने हो पांच सब्द बहुत ही महत्पुर्ण है और मैं आपकी किताबों से यह लिया हूँ पांच सब्द देखिए बिल्कुल चलिए सबी लोग को पुनह मेरा प्यारदा नमस्कार अब बताईए पांच सब्द देखिए आप लोग बताईए नए सब्द है सारे सब्द आपके किताब से हैं कोई नया मैं सब्द नहीं लाया हूँ देखो पहला सब्द मैं लेता हूँ विद्रित यह सब्द देखिए पहला आप लोग इसका अर्थ होता है धारन या ग्रहन करना ध्यान देना या प्रिथक व्यूक्त ये भी होता है इसकार्थ इसको मतलब आग्या क्या अभेलना करने को भी कहते हैं क्लियर है अब देखो दूसरा सब्द क्या है अमोग आप लोग यती कभी सिर्य लोगरा देखे होगे चाहे रामायन महाभारत या ऐसे कुछ कह सकते हो जो बिमर्ष प्याधारित हो जो क्या हो युद्ध पे खासकर जो पौरानिक हो प्राकलिन हो समझे तो आप लिए अब देखे ओधर आप देखे हो गया बोलते हैं अमोग वाग मांता यानी कि अचूक इसको मर क्या बोल सकते हैं आवेर्थ मतलब ऐसा प्रहार करो ऐसा फिक्मिस में क्या वह वेर्थ न जाए यानि अचूक हो जो निसाना है वो अचूक हो जैसे आपको क्या करना है आपको अपने सारे अटेंप ध्यान देना इसलों बोलता हो ना कि फर्स्ट अटेंप आपको क्या करना है उसमें ही आपको एकजाम को क्लियर करना है फर्स्ट अटेंप में यानि कि आपका अचूक होना चाहिए यह त्यादी आपकी अचूक होनी चाहिए और अब पहले ही अटेंप में आपको क्या करना है ुल्प करना չोँ बहुत अनर्जी होता है फर्स्ट अटेंपं पेस्ट होता है है कि अपास फालतु की बाते दिमागि होता है फोल papa होते हैं जैसे जैसे आप उस्ट अज्ञा ब decks अर्थ हैं जो आपके लिए यूश्फूलल नहीं एक्जाम के लिए भेहान देना, information कोई खराम नहीं है, लेकिन exam oriented सीज़ें नहीं होगी, तो फिर आपको दिक्कत होगी, ओके, तीसरा आपको दिक्कत होगी है, चलिए, तीसरा सब्दा आईए, मंदार, या आप लोगों ने सुना होगा इस सब्द को, याद आ रहा है, देखो, स्वर्ग में पांच तरक व्रिक्ष बताये हैं, सांस्कृती में, स्वर्ग के जो पांच व्रिक्षन उसमें से एक व्रिक्षी है, जो पाया जाते हैं, मंदार उसको भी कहते हैं मंदार परवत भी आपको पता है परवत यह है और धतुरा को भी कहते है यादार है और यह आपको बता दो कि जो हिरन्य कश्यप था उसके पुत्र का नाम भी मंदार था याद रखने ना तो जो हिरन्य कश्यप था उसके एक पुत्र का भी नाम था ऐसा कहा जाता है समझाईएगा तो यह सारे सब्द आपके सांस्कितिक विमर्ष के सब्द है बिल्कुँ देखो किसी ने बहुत अची कविता भेजा है चलिए मातूल कार्थ कुन बताएगा बहुती सिंपल सब्द है और मैं कुलू देता हूँ कि यह सब के मातूल होते है मैं कुलू देता हूँ और बहुत बड़ा यह एक रिष्टा है चलिए इतना कुलू दे दिया आप लोगों को किसी ने उत्तर दे दिया है बहुत सठीक उत्तर दिया है किसी ने बहुत बढ़िया मामा को ही मातूल कहा जाता है कि और किसी दो लोग ने बहुत अच्छा उतर गया दम भीक यानि किस से बना है दम से बना है यानि की क्या है जो दम करने वाला क्योंकि इसमें कौन सा प्रत्ते लग रहा है एक प्रत्ते लग रहा है over कर्यार होगया है ओके चलिए तो क्रियर है सब को पाँचों सब्द को मझ आता है जो मैं यह सब्दों पर रोजबात करता हूँ आप से पांस सब्द दो चलिए बिल्कुल मटेनल अंकल अंग्रेजी में अब मैंने कल जितनी बाते बताई थी वहाँ पर किसी का कोई डाउप तो नहीं है हम आगे बढ़े आज चलिए एक सवाल आप लोग के मन मों भरना चाहिए था कि निराला ने राम को ही इस कविता में प्रतिपादित क्यों किया अखिर राम के ही चेन का क्या आधार बनता है समझना क्योंकि राम एक तरह से क्या है ध्यान देना जिस काल में कविता लिखी जा रही है तो एक तरीके से ये क्या आवतार है राम एक अवतार है ने तरीके से तमझना तो इस बात को लेकर एक बिमर्स निकला तो यह मैं किसी के सोध पेपर पढ़ रहा था कोई है एक सोधार थी इन्वस्टी की उनके मैं सोध पत्र पढ़ रहा था वहां पर मैंने कलिश लिया तो आखिर देखना कि जो मध्यकालीन सहि है जो मैं आप लोग को रीति काल भक्ति काल पढ़ाऊंगा तो और बातें स्पष्ट होंगी ध्यान देना तो वहां पर देखना आवतार को मुख्यत दर्स आया गया है मैंने जब आधनी काल भी आपको पढ़ाया था किस तरीके से चायवाद में भी है और जो आपके भारत भारती है है ना पिल्कुल रुबी आप सब लोग वेट करो क्लास के बाद मैं इसका पीडियफ आप लोग को सेर कर दूँगा ठीक है टेलिग्राम पे बने रहो सभी लोग ठीक है टेंसर मतलो मैं शेंड कर दूँगा अब देखो इस मामले में एक आलोचक है नंग दुलार वाचपी जी वो क्या कहते हैं उनसे हमें अपनी बात इसपश्ट हो जाएगी समझ में आज जाएगी trainer को क्या कहते हैं कि चुकि जो कालखंड है और जिस समय पर विद्धमान है उस समय क्या आज आदर्श की भात करें तो हम भी आज क्या आज का नाम करें क्स्षिनalnya का नाम लेते हैं यह हम गांधी का नाम लेते हैं बुद्ध का नाम लेते हैं, है नो, यह हमारे आदर्स है समाज के, इनी का नाम लेते हैं, ध्यान देना, तो कहने का भी प्राह यह है कि अंदुलारे वाज़िपे कहते हैं, चुकि जिस समाज में, जिस परिवेश में, जिस काल में, यह रचना लिखी जा रही है, उसमें आद दर्सों का चेयन करने से पर ले हमें बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। इसलिए जब इन्होंने इस आदर्स खुलिया, इसलिए उन्होंने उन आदर्सों में जो ने अच्छी बाते दिखाई दी और उसी को ने ने सांचे में ढालने कोशिकी। कि मैं इस कविता बता है कि राम क्या है नवीन पुरसुत्तम राम है कल भी बताया था आज भी बहुत सारी बाते रिपीट होंगे और जिस तरह की परिवेश के अनुसार अपनी रचना को लिखना चाहते थे निदाला जी उसमें इनको राम बहुत ही क्या सटिक नजर आए अल अला को बताया था मैं ठीपीट आप याद करो कल जो बात बताया था यानि कि जिस सामाजिक आदर्स और नैतिक्ता क्या स्था अपना जी सामंत बाद विरोध की बाते थे वो सारी बाते कह सकते हो राम के आधार पर इनके लिए कहना आसान था अपनी रचनाओं के मात्यम से इसलिए इन्होंने किसका साहरा लिया, राम का साहरा लिया क्योंकि यदि उन प्राचीन आदर्सों के परतिमानों को छोड़ दिया जाये तो कोई नवीन आदर्स उनके सामने मौझुद नहीं था क्योंकि गांधी उस यूग में के आगे बढ़ रहे हैं थे, ध्यान देना, इसलिए इनको राम का नाम यहां पर उद्रित करना अपना, अर्थाद कह सकते हो, कि राम के नाम पर इनको कविता का अतलब का असलो लिखना अपना, वो भाव हमारे तुम्हारे तक पहुचाने के लिए, प्रंत इसमें एक महत्पून बात यही रेक, उन्होंने इसका क्या, एक नवीन श्वरूप लिया, क्योंकि ये राम अवतारी राम नहीं थे, बलकि कौन है, शंसयुक्त राम है, जो हम और तुम हो, जो अपने समय का क्या है, एक साधान मानव है, जो क्या है, अपने समय की परिष्थितियों में आवसाद में ग्रसित है, इसमें ब्याक्या पूछता है, यो भी असी, मैंने आपको लोग के ब्याक्या कराया भी है, तो ध्यान देना, यानि कहने का बिमर्स यह है, कि जिस पात, यानि जिस पौरानिक्ता, आदर्स के अस्थापना के साथ, उस समय काल की जो कह सकते हो, जो विसे वस्तू है, इसमें राम की जो यहाँ पर कह सकते हो, जो बातें ला रहे हैं, वो कोई अवतारी राम नहीं है, वो एक शंसयुक्त, समाज के साधारन, और उन परिष्थितियों से जूचता हुआ, आत्मसंगर्स, और द्वंद से घिरा हु थैंक यू, वैसे तो मैं UPSC के लिए पढ़ा रहा हूँ, पर मैं जितना डेफ्थ में पढ़ा रहा हूँ, कल मुझे किसी ने मैसेज भी किया, कि सर मैं UGC NET की तयारी करता हूँ, पर आपकी क्लासेस मैं continue देख रहा हूँ, UGC NET उनने बोला, तो वहाँ पर मुझे बहु उमर सोनाशी के आप उसको अच्छे से समझा सको, इसलिए देखना ये पंक्ति है, उनके भावों को बता रही स्तुना, कि जब सभा रही निस्तवद, राम के इसमित नयन, छोड़ते हुए सीतल प्रकास खतेवी मन, जैसे उजस्वी सब्दों का जो था प्रभास, प्रभा उसमें न इन्हे कुछ चाओ, न कोई दुराओ, जो हो वे शब्द मात मैत्री की शमरुकती, पर जहां गहन भाव के ग्रहन की नहीं सकती, यानि कहने का भी प्राय क्या है, देखो कितना संस है, उनके उपर, उनस सब जोगर को प्रभा नहीं पढ़ रहा है, और इस तरह से इस रचना का भीमर्श आपके सामने निकल कराता है, यानि कि एक साधारन वेक्ति कहीं मनोभाव हो सकता है, जो क्या किसमें आए, जिसको उपर एक संसे किस्थिति आए, यानि दोंद किस्थिति उसके सामने उत्पन हो, उस दोंद से वो लगातार जूचता है, वो आत्मसंगर्स, उसके अंदर विद्धमान, यानि कि जिस गहन भाव की बात हो रही है, वो गहन भाव राम के अंदर विदिखाई दे रहा है, इसलिए वो साधारन मानव कृप में दिखाई दे रहे हमारी और तुम्हारी तरह, अनामी का सारे लेक्चर का प्लेइलिस्ट बना हुआ है, आप इसी चैनल पर जाना, जिसमें देख रहे हो, प्लेइलिस्ट में जाना, वहाँ पर मेरे नाम से प्लेइलिस्ट बना हुआ है, प्लीज, सभी को दातों प्लेइलिस्ट अल्रेडी बना हुआ, प्लेइलिस्ट मे नीचे मैं टेलेग्राम आईडी हमेशा लिखता हूं अब देख सकते हो चलिए देखो ये कविता का जो काल है 1936 यादार आपको यानि कि प्रथम बिस्युद हो चुका है फर्स्ट वर्ल्ड बार हो चुका है फुस्ट में देखे ना कि मनो सिथी बन रही है परश्ट विश्च की यानि कि जिस युद के बाद एक ऐसी मांजिक प्रिक्याई का जनम हो रहा है जिस तरह आको बताया था कि दुइत्य विस्युद के बाद यानि कि 1945 के बाद जिस तरह के पुरे विश्व में बदलाव आ रहे हैं मान से उसी क्या है चनवाद अस्तितवाद यह तमान जो धर्शन है धाराएं हैं आ रही है और इसका प्रभाव हिंदी साहित में भी पढ़ रहा है थ्यान देना वो बातें जो आप लोग पढ़ाया है वहाँ पर मैंने बताया हुआ है इसलिए देखना कि इस कविता में भी जिस पर्थम विश्यूद के बाद के जो कि यह रचना है तो इसका प्रभाव कहीं न कहीं क्या है इनकी चेतना पर पढ़ा हुआ है और वह चाहते है कि इस युदि से जो उत्पन मानसिक प्रिक्रिया है वो लोग भी समझें और कहीं ने कहीं इस कविता के माध्यम साब को बताया था कि जिस स्वाधिनता संग्राम चल रहा है उनमें लोगों को जगाना भी इनका उद्देश था यानि कि जिस राम के चरित्र के माध्यम से व उन सभी को धाना चाहते थे और उसे ही पदिभासित करने के लिए यह नविनिता का सहरा लेते हैं और उस नविनिता के माध्यम से हमारे सामने वबाते प्रस्तूत करते हैं और तब कह सकते हो कि और ज़्यादा भी मर्स हमारे गहरा होता है उसे से जुका हो जाता है एक लग आपको लगता है कि ये मुसीवत से मैं निकल नहीं पाऊंगा, समझाना, आप संसय में होते हो, मुसीवत में होते हो, आपको लगता है कि साथ मैं नहीं निकल पाऊंगा, तो ऐसी स्थिती में जब आपके सामने एक ऐसा उधारन रखा जाता है, और वो उस उधारन में दिखा या ते किस तरह ववेक्ती भी उस दुविधाओं से उस संसय से खुद को पार पाया था तब आपके सामने प्रमानिक्ता आ जाती है और आपके अंदर साहस का प्रादुर्भाव होता है और यहीं प्रादुर्भाव कहीं ने कहीं उस समय राष्ट के चेतना में भी जाहिरी करने कोशिश थी सुरिकांतिर बाठिने अलाजी की कि मैं पहले वताद इस रचना के उद्देश सिर्फ युद्ध का वर्णन करना नहीं था अभी तु युद्ध को प्रांथ या युद्ध के अंदर जो द्वंध है राम का यानि यहां राम और रावन के मद्ध का युद्ध नहीं है यह राम और राम के अंदर ही मौज़द उस अंतरद्वंध आत्मसंगर्ष की पिड़ा उसकी कविता है इसलिए देखना यह कविता की पंक्ति है कि इस्थिर राग वेंद्र को हिला रहा फिर फिर संसे रहरा उठता जग जीवन में रामन जैभै कल लड़ने को हो रहा विकलव बार बार असमर्थ मानता मन उद्धत हो हार हार भावित नैनों से सजल गिदे जो मुकता दल बोले रभुमनी मित्रवर विजय होगी न शमर्ण अन्याय जिधर है उदर सकती कहते जल जल हो गैन नयन कुछ बूंद पुना ढलके द्रिक जल रुक गया कन्ट यानि यह भाव किसके हो सकते हैं एक साधाना मनुस्थ की भाव हो सकते हैं जो रन भुमी में हो यह साधाना मानों के अंदर उत्पन होना भाव है और यह संसे यहां देखना राम के अंदर भी उठ रहा है राग्वेंद्र समझना कि लारा संसे यह वाला सा होगा संसे यानि कि उनके मन में उठ रहा है कि आखिर जिसमें युद्ध लड़ रहा हूं कि यह साना कि राम मैं जो हूँ मैं रावन से हार ना जाओ कहते हैं कल तक जिस यूद की तैयरी करने के लिए हम विकल थे ब्याकुल थे आज पहले दिन में हमारी हार हो चुकी है और मन मानो ऐसा कहता है बार बार की नहीं साहद यूद में नहीं जित्जत तर्थाथ यह लोकी क्राम है समझना की यानि की उन भावीत नैनों से सजल गिरे दो मुक्ता दल अर्थाथ जो अशुरू हैं उनकी आखों से गिर जाते हैं वो कहते हैं सभी अपने शिनाओं के लोगों से कि मित्रवर विजय न होगी समझना लगता है साहद इस यूद में हम विजय नहीं पा सकते कि उनको क्या लगता है कि जिस सक्ति की पास ना कर रहे हैं मैं आपको आगे बताऊंगा कि पांचों सक्ति कौन सी यह प्रकिर्थी की और बताऊंगा आगे के लिए रोगा अब देखना कि जिस नाट कीता के संदर मैं इस कविता को देखूं तो निडाला ने उसका एक उप्रभाव कवितां में बिखे रहा है जो पुरु में किसी अन्य कवी के द्वारा सायध हमें दिखाई ने देता इसी रशना जिस तरह तुम देखना कि इस संपुन जो हनुमान जी है उनका देखना प्रद्रिस आधनिक नाट की द्रिश्टिकोनों का नमुना है यानि कि जिस हनुमान के हैं जिक्र करते हैं ये देखना इस कविता में उनका किस तरह से एक आधनिक द्रिश्टिकोन से या नाट की द्रिश्टिकोन से उसको सामने ला रहे क्योंकि देखना जिस बिरार स्वरूप उनका है उनके सामने आता है निराला ने प्रकृति को इसलिए देखना रितिकाली कवियों की भाती कामनीय रूप में चितरी के ध्यान देना आगे बताऊंगा मैं छायवादियों का प्रकृति सुरूप भी बताऊंगा इस कविता में यानि कि काम निया मतलब प्रकृति स्प्सकाम की विस्फय्स्तुक माना गया उससे तुल लगने कि ध्यान देना इ stab MBA कर जो शिवा होगी होगाक पर यहां पर उस बिल्कुल बिल्कुल किसी ने कहा है सर आपका विता के भाव से न बोलकर सिधे फुलो में पढ़े तो ज्यादा एफेक्टी होगा ओके ठीक है जैसी आपकी मर्जी यानि कि देखना इस नवीन प्रविक में क्या है निरला जिस भूतर यानि की जमीन की बात हुरी है पृत्व देखना एक नवीन दिर्ष्टिकुन समझ जाना जो परवथ है देखना उसका मानुभिय करन हो रहा है मैं आपको बताया था प्रकृति का मानुभिय करन बहुत यादप ना यह आति महत्पुन कवीता है मैं आपको previous year És पेपर इसलिए दिखाया था कि previous year के पेपर में question पेपर में हमेशा व्याख्या पूछा जाता है या राम की सकती पुझा से प्रश्न बनते हैं ध्यान दीजेगा तो इसको गंभीरता से लोग class को यदि गंभीरता से नहीं लोगे तो एक याद रख लेना आगे part पीछे सा पार्ट वाली जिन्दगी हो जाएगी ध्यान देना समझिया सभी लोग class focus करो छोड़ो उधर उधर की बाते है ना चलिए इसलिए देखना कविता का भाव है कि सामने स्थिर जुए भुधर सामने स्थिर जुए भुधर सोभित सरसत हरित गुल्मत्रिन से स्यामल सुंदर पारवतिक कल्पना है इसकी मकरंद बिंदू गरजता चलन प्रांथ पर सिंग्व नहीं शिंदू दस्दीक समस्थ हस्त यभी मैं ब्याख्य कराऊंगा तो इसकी पूरी पंग्ति आपको समझ माजाएगी कि किस तरह प्रकिर्टी का जो तत्व है प्श तत्व है इस कविता के आधार पे किस रूप में विद्धमान है और उन्जो तत्व में जो सक्ति हैं कौन सा है जो राम के पक्ष्म है और ज़्यादा क्लिर हो जाएगा तो अभी और अलस चलिए अब एक अती महत्पुन बात यहां से आपको समझना होगा जो मैंने को कल बाते बताई थी उस बातों का थोड़ा सभी मर्स आएगा तो सभी लोग ध्यान सुनिएगा ठीक है बहुत महत्पुन बात बताने वाला हूं देखो जो डिस्टर्ब कर रहा है छोड़ दो उसके उतर फोकस मत करो आप लोग है ना मैं आपको बता था ऐसी स्ट्रोल स्साइटी हमेशा विद्धमान रहती है आपकी इर्दगेर्द उनको इग्नोर कीजिए क्योंकि जब आप लक्ष की तरफ बढ़ते हैं तो आपके सामने इस तरह की दूविदाया आती है ध्यान दीजेगा समझे मैं आपको बताया था कि कल दो तरह का विरोध था यादा रहे एक तरफ क्या था प्राधीनता था ध्यान देना और क्या था आपनी में सिक चीज़े थी है याद आ रहे है यानि कि नौजागन प्रक्षेतना था लाना था इनको दूसरब क्या था हमारा समाज क्या था सामन्त वादी था सामन्त वादी परस्ता थी ना नयतिकता गिर रही थी यानि के पी अस्ठापना करना था जाती पाती घर्म प्षे बती हुई थी याद आ रहे है यही कि यहिसे रेक्टी बाद दिखाई दी इसका वितामिय। अलोचक मानते हैं कि एक तरफ क्या है इन बंधनों से छुटकारा और दूसरी तरफ सांस्कृतिक जागरण की बात हो रही है मैं आपको कई बर बता चुका हूँ सांस्कृतिक जागरण को लेकर जैसें के प्रसाथ इसको मान रहे हैं याद है आपको मैं तूलना किया था जब प्रसाथ जी को पढ़ा रहा था प्रसाथ जी और प्रेमचंद पे वीडियो देख लिएना वो तूलना किया हूँ कि दोनों समकालिन है तो दोनों में कौन की जार्णती बात कर रहे हैं यह मैंने बताए हो क्लास में तो यह क्लास उन नहीं देखो विडियो जरूर देखो प्रसाद जी को मैंने पढ़ाय हुआ है यानि कि यह रचना एक तरीके से क्या है दूंद प्रधान रचना है अब दूंद क्या क्या है देखना मैं सारी बाते लिख रहा हूँ अंधकार से प्रकास का अंधकार से प्रकास का निलासा से आसा का दूंद है न्याएं से न्याएं धर्म धर्म नैतिक नैतिक क्लियर यानि इस तरह का सकते हो कि इन समश्थ चुजों से युक्त यह रचना एक तरीके से गतिसील रचना बन जाती है यानि कि जिस बंदन के ब्रोध में रचना खड़ी होती है और सांस्कितिक जागरन को आगे बढ़ाती है और बागरन में जो द्वंद उभरता है उसके माधियम से रचना एक गतिसील बन जाती है तो किलिर हुआ सबको अब अतिम महत्पुन बात बताने वालों आप लोगों को समझना कि प्रकिर्टी को छायवादिया जो निलाला है उसको सकति का प्रहय मानते हैं वो मानते हैं कि जो प्रकिर्टी है क्या वो अध्भूत है उसके माधियम से जिस सकति की बात कि में हाँ बात करूं आप लोग सामने तो ध्यान सुनना अतिम महत्पुन ये व्याक्या में सारी बाते शमलित होंगी तो इसको ध्यान समझना देखो पांच सकतिया विद्दमान हैं जल आकास पवन अगनी प्रित्वी समझना मेरे वच्चो ध्यान से इस बात को पूरी गंभिता समझना ये पूरी रचना को सार बनाएगा और एक तरीके से आपको समझने का विमर्स पैदा करेगा ये कहते हैं कि जिस प्रकिर्ति की सकति को प्रयाय मान रहे हो कहते हैं कि ये प्रकिर्ति की पांचो सकतिया संतुलित हो जाए तो क्या है संतुलन और जीवन की संरचना संभ जैसी बात ही जो पांचो सकतिया आपके सामने मौजूद है जल आकास पवन अगनी यदि यही अब जो आकास मतलब तुफान आता है ने इससे, तुफान हो गया, जंजावात आ गया, पहण सिब क्या हुआ, पहण का वेग बढ़ जाएगा तो तुफान हो गया, अलग-अलग तरह कि जो आपकी हवाया चलती जो अलग-अलग नाम हो इसके, चक्रवात, तुमाम चीज़े जो है अगनी यानि दावा नेल यादाराक को फित्वी यानि की जो भुकंप अगर है ति सभी सक्तिया क्या है यह मानते हैं कि प्रकिर्टिक जो पांचो सक्तिया है यदि वह आपस में समनवे हो उनके अंदर एक संतुलन हो तभी तो जीवन की संरचना संभाव है तभी तो व विकास संभाव है, लेकिन यदि प्रकिर्तिक इन सक्थियों के मद्य क्या हो असरंतुलन हो, यानि इन सक्थियों के मद्य असरंतुलन हो, तो जाहिर सी बात है समस्यात उत्पन होगा है, चीज़े विकराल रूप में आजाएगे, अब यह देखना इसकविता के माध्यम से व अंसंतुलन कुछ और नहीं इस अंसंतुलन का यर्थ है यह जीवन के लिए क्या है घाती है यही राम के साथ हो रहा है समझना रावन के पक्ष में दो सक्तियां क्या है उसके पक्ष में कौन-कौन सा ध्यान देना रावन के पक्ष में सक्तियां एक विद्वान है जल और दूसरा आकास ततो और दोनों ही अतिस सक्ति साली ततो यहां देखना जल ततो आकास ततो कैसे है जल ततो मतलब स्री लंका यहां है ध्यान देना चारत तरब किस से घिरा हुआ जल से घिरा हुआ है को जान नहीं सकता राम किसे नहीं खड़ी है ध्यान देना यानि कि कहने का भी प्राहिए कि जो जल सकती है वो रावन कहीं कहीं क्या करें सनक्षन दे रही है इसलिए तो राम कह रहे है कि सकती और ध्यान देना उनके मन में एक हार का भावत्पन हो रहा है दूसरी तरफ देखना जो आकास तत्व है आपको सबको पता है कि जो आकास में कौन सीव और पारवती यानि कैलास जो है उनका निवास अस्थान है तो कविता में कहा जा रहा है कि एक तरीके से दोनों की दोनों जो सक्तियां है व वो कहते हैं कि जिस तरह समुद्रूर की जल राशी है वह लंका को चारो तरफ से घेरी हुई है जो एक तरीके सुआ सनरक्षन दिया हुआ अर्थात जल तत्यु किसके फिवर में है रावन के फिवर में है धूसरी तरफ जिस आकास यांग गगन तत्यू की बात हो रही है वह सीव का निवास अस्थान है याई इस तरह ये दोनों रावनके पक्ष में तभी तो सक्ति का संधान करना पड़ रहा है राम को इस्ति सकत्य के सक्षित की पुझा करने पर दिए दोनों सक्तिय इनको दिखाई की देता है वो रावन्ह को पक्ष में शिल्गत है अन्या जेदर कि नहीं की सक्तिए आप देखो तीन बाकी जो तीन सक्तिया है वह राम के कैसे बताता हूँ आप लोग, ध्यान देना कि जो भी यह दोनों तत्व कि मैंने आपको बात किया, कि जो रावन के पक्ष में, यह सारी सक्तियां, शक्रिये हैं, ध्यान देना, अति महत्पुन हो जाता है कि कोई आपके साथ है, सोरी, तत्व, और व पुन हिस्ता हो जा रहा है यहीं से राम के मन में क्या और एक निरासा के भाउत्पन हो रहा है अब देखो जो तीन सक्तिया है जो राम के पक्ष में है इसमें से पवन है अगनी है पीत्वी है तो कहते हैं कि जो समुद्ध की गरजना है ध्यान देना यानि समुद्ध की जो गरजराहाट हो रही है जो तुफान आ रहे हैं जो लहरे हैं वो राम के मंद में और निरासा उत्पन कर रहा है इसलिए है आमानी सा उगलता हूँ समझना एक तो घंगोर रात का और उपर से समुद्ध की ये लहरें उसकी आवाज ये गरजना हाट कहीं ने कहीं राम को और विभोर कर रही है डरा रही है या बात इसका विता में कहीं गई है यानि उस जो प्रकृति का तत्व है वो राम को क्या कर रहा है विच्रित कर रहा है यानि वो भीषन गर्जना राम की निराशा को और बढ़ा देता है जब कि देखना जब आकास तर तो जब और घना होता है और जब अंधिकार और बढ़ जाता है तब तो ये कह सकते हो ये जो निराशा है और बढ़ जाती है सुम्झे दोनों तत्व किस तरह राम को भैवीत करें प्रकृति के यानि किस तरह राम और भैकरांथ हो जाते हैं इसके भी देखना कि राम के पक्ष में जो प्रकृति के तीन सक्तिया विद्यमान है उनमें सिर्फ पवनतत्व प्रित्वी और अगनी अब देखना पवन यानि वाइउ अगनी मतला अगनी प्रित्वी मतलब शीतह और पारवती ध्यान देना सिता क्या है वो तो प्राधिन हो चुकी है मैं आपको बता है सिता किस बात कभी प्राय है भारत की मुक्ति कभी यानि स्वतिन्ता देवी की वो तो रामन कभजे में है एक सक्ति तो यूँ ही गया दूसरा पवन अकेला है जो सक्रिय है पवन जो निस्क्रिय है अब दोनों जो सक्तिया सक्रिय है वो तह इनके फ्यवर में है ही नहीं अगनी अगनी यानि मसाल इस कभीता में तुम्हें एक मसाल दिखाई देगा त्यान देना वह अकेला मसाल बताओ कितने अंधेरे को दूर कर सकता है एक तो घंगोर अंधकर अंधेरे को दूर करगा, यानि कहीं ने कि इसमें एक सकरात्मक भी है, एक मसाल के माध्यम से, एक मात लिन को सकरात्मक दिखाई देरा राम को, यानि कि सभी तत्तों में एक अगनी तत्तों है, जो क्या है, राम के फिवर में हो भी क्या है, एक सिवल मसाल के रूप में हो, या मैं जिन पांचों तत्तों की बात कि आपको इस कविता में सब को किलियर है यह अतिम महत्मुने ध्यान देना जो बाते बताया हूं मैं किलियर है सभी को ओके चलिए तुम आगे बढ़ें यह अतिम महत्मुन बात था समझना आप लोग इसलिए देखना यह पंक्ति है जो इस भाव को दिखाता है कि है अमानी सा उगलता गगन घन अंदकार खो रहा दीसा का ग्यान इस्तब्ध है पवनचार अप्रती हद गरज रहा पीछ अंबुदी विसाल भूधर जयो ध्यान मगन केवल जलती मसाल देखना क्या लिखा हुआ है केवल जलती मसाल यह एक मात्ता तो क्या है चो शक्रिय है इस थिर राग्यमेंद्र को हिला रहा फिर संसे संसे रहरा उठ था जग जीवन में रावन जैव है जो नहीं हुआ आज तक हिरदेरी पू दम में शांत एक भी अयुत लक्ष में रहा हो जो दुरा प्रांत कल लड़ने को हो रहा वी कल वह बार बार असमर्थ मानता मन उद्धत हो हार हार देखो यानि वही सब पंक्तिया क्या है फिर से रिपीट हो रही है यानि कि जो मैंने भाव बताया था जिस सक्ति के माध्यम से जिस प्रकृति के माध्यम से जो एक भावत पन हो रहा है राम क जो एक घंगोर अंधिकार हो रहा है जो समुद्री गर्जना है वो कस तो संतुलनम नहीं है प्रकिर्थी इस वज़ा से ही क्या है ऐसी असमर्थता उनके मन में इस तरह के भावत्पन हो रहे हैं राम के मन में एक बार-बार संसल्थपन हो रहा है उनके मन में इसलिए देखना निराज ये मानते हैं कि जो प्रकिर्ति क्या है ध्यान देना अती महत्पुन बात ये भी है ये मानते हैं कि प्रकिर्ति के तत्तों के मद क्या है संतुलन नहीं है ध्यान देना और अब देखना जब प्रकृति करें संतुरं हो जाएगा तो देखना जो च्छायावादी कवें हैं ध्यान देना उन्हें प्रकृति के दो को माना है ध्यान देना ध्यान देना आंत्रिक प्रकिर्थी दो हिसा मानते हैं प्रकिर्थी के ध्यान देना आंत्रिक प्रकिर्थी और दूसरा बाहे प्रकिर्थी देखो मैं जितनी बाते बता रहा हूं किताब में नहीं मिलती है ध्यान देना सब लोग और एक किताब में सबी लोग कोई भी बात जितनी बता रहा हूं कोई एक पुष्टक की बाते नहीं हैं कई किताबों की बाते बता रहा हूं मैं एक किताब में सारी बाते नहीं मिलती हैं कई किताबों का संकलन हैं जो आप लोग बार पुष्टे रहा हैं कोन से किताब पढ़ें मैं एक किताब बता सकते हो पर एक किता में सारी बाते नहीं मिलेगे मिरे बच्चो एक अलोचे की बाते मिलेगी दूसरी अलोच किता पढ़ने पढ़ती है तब इतना भावबोध इतनी गंभीड़ता रचना के विमर्स में आता आती है इसलिए जरूरी है पुआ सालीनता से सुनिए समझे जहां प्रस्ण उठता है निसंदे निसंकोच आप हमसे पूछ सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं यानि कि छैवादी क्या मानते हैं प्रकिर्टी के दो हिस्से को मानते हैं कौन सा है एक आंतरिक प्रकिर्टी एक बाहे प्रकिर्टी यानि कि जो आंतरिक प्रकृति है वो क्या है हमारा सुभाव या मन है ध्यान देना बहुत महतुन बात है यह यानि या आंतरिक प्रकृति क्या है हमारा जो सुभाव है वो मन है और बाहर प्रकृति क्या है जो हमारा वातावरन है ध्यान देना बच्चों तुम्हारे तयारी को लेकर भी है यह बात यानि कि कैसे तो जिस तरह हमारा सभाव जो मन जो मारी आंत्रिक प्रकिर्थी है यह वह जुड़ नहीं पाएकि किससे उस वाता रों जहाम रहते हैं जैसे कि क्लास कर रहे हो कुछ लोक क्या है आपको डिश्टरब कर रहे है वह क्लास में मनणरंजन करनेा रहे लोकि explored दूंभ रहे हैं उन्हों मनणरंजन मिल द्रहित आते है तो को हाल है निरासन में बैठ जाती है यानि कि समय का अनुपालन नहीं कर दो यानि कि आपको आपके सुभाव और मन और जो बाहे प्रकुर्ण दोने को पर क्या समनुए बनाना होगा यही आपके मन में उल्जाता संचार करता है और देखना यही राम के साथ हो रहा है कि उनका जो आंतर आउन के साथ नहीं है अउतर अफ जियल्राशी है भगण गर्जना कर रही है समनुद्हिं के तरए जो आंतरीक प्रकृती है और जो बहाये प्रकृती उनके मद्ध क्या है शंटुलन नहीं है द दोनों के मद्ध हम संथ ह democr के स्थापित नहीं और यही वता है कि हम अपने जीवन में इन्ही विडम बनाओं और विवस्ताओं का सिकार हो जाते हैं और यही वज़ा है कि राम पे भी इन्ही बात राम हावी हो जा रहे हैं और राम के अंदर प्राजय बोद का जनम हो रहा है ध्यान देना, यानि जिस तरह अपने मन पे हम कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और मन के अंदर ऐसे भाउत्पन होते हैं तो यह आप कर सकती हो, जिस पराज़य बोध का भाउत्पन हो रहा है राम के अंदर बोल रहा तुन कि स्थिर रागमेंदर को हिलारा फिर सन्सेसन और इस तरह देखना हो क्या करते हैं हार को स्विकार कर लेते हैं चुन्मारे साथ भी या स्थिति निर्मित होती है तो समझो यह कविता तुम्हारे भी वस्तु उस्थिति को दर्शा रही है समझ पाए जितनी बाते बता है जिस प्रकृति के तब तो उसे मैंने जोड़ा जिस प्रकृति के भाव से जोड़ा पुरी कविता को किलियर है जिस छायवादी जिस प्रकृति के भाव को मान रहे है आंतरिक भाय ठीक है किसके कोई सवाल किसके कोई सवाल चलिए तो हम आगे बढ़े ओक्यास का कल की बात जो एक लास की वह भी एक तरह से रिपीट हो रही है कहीं ने कहीं वह सारी बात है तो यह को पवन मतलब वाई हुआ ना ध्यान देना पवन को मतलब वाई हुआ होता है तो वाई हुआ भी क्या है उस समय जो है वो क्या है गति सील नहीं है राम के फक्ष में नहीं है ब्याख्या में उच करोगे अनामिका ब्याख्या में कि जब तुम्हें इस्तिराग्मित वाली पंक्ती देदे कहीं पे भी मैंना को जब यूडियो मैंने classes लिया था कि व्याक्या कैसे करें? आपको बताया था कि जिस रचना का पुरा साज़ रचना धर्मिता होती है उन सब ही की बातों का समावेश होता है व्याक्या में है न चलि किसी ने कहा कि सर तथो कुई रिपीट कर देजिए ठीक है ठीक है मैं सकती मूल सकती है न पांचो हमारा निर्वान भी इस तत्तों से हो रहा है और जाईसी बात है इन तत्तों में जब तक कह सकते संतुलन नहीं होगा तब तक क्या है जीवन नहीं होगा जब तक संतुलन के मध्य जीवन है जहां एक भी तत्तो और संतुलित हो गया तो क्या है हमा भारतिये जनमानास किसी देख गोई थी उसको दर्साने की तो राम पहिंगे सहरा लिया है इसलिए तो यह क्या बूल रहा हूं कि यह कोई बाल में की या तुलसी कराम नहीं है यह जिस कृत्रिवास ओजहा के राम है जिसमें यदि घटना करम वही इस्तिदी दर्सा आते तो रचना शपाटन ज़र doğru इसलिए तो रचना में इतनी क्या है विमर्श है कि वह अधनिक राम है उनके अंके अंदर Iमर नविन पुरसोत्तम है वह इसलिए तो इनको क्या क्या नविन पुर्सोतम कहा गया है के क्लेर सब को ठीक है जैसमल्फ हो गे है सैा जासमाब मैं है यहांनि कि जन पांचों सक्तियां हैं जिसमें जल तत्वalayठत जो शमुन्दर की पूरी जो कह सकते हो आस पार जो है लंका कि वो क्या है किसकी फ्रमे करहे हैं रावन के पूरिक harisi को समंदरि की पूरी जो आकास है जो क्या है शीव और सक्ति का निवास स्थान है बहुत भ्या है रावनचा रणगोर अंदिकार है वो रामचे मन को स्थिति को और डरावना बना रहा हूं उनके नदर प्राजय भोध है कि मैं आपको जो बाह प्रकृती है उनको दिखाई देता यंग हमार सात नहीं अब सुनों, देखो यासिका जल और आकास यह दोनों किसके ऐस्यो प्रवर में है रावन के पक्ष में ध्यान देना पवन जो है वह निस्क्री है और है अगनी क्या है वह सक्रिय है लेकिन एक मसाल की रूप में मात्र है इसलिए कविता में हैं केवल जलती मसाल पृत्वी अर्थात शीटा जो खुद क्या है रावन के कबजे में है समझना तो इस तरह से क्या है कविता के जो पाँचों सक्तियां जो तत्व हैं यह है मोनिसा आपको क्लास मिल जाएगी प्लीज आप मेरा डिस्क्रिप्सण में लिंक है मेरे प्रोफाल का नेकडेमी का है आप वहां से प्रोफाइल पे क्लिक करके आप पहुँच सकते हैं या फिर आप टेलेग्राम जोइन करो वहाँ पे सारे classes की link पढ़े हुए टेलिग्राम पे है न तो आप टेलिग्राम से भी ले सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं तो clear है समझना अब पुना आते हैं हम लोग कोई है हमारे class में जो बेंगॉल से है कोई है बंगाल से कोई है हमारे class में जो बंगाल से है बिल्कुल कोई है बेंगाल से कोई है जो चलिए कौन है आप हो सुरूती अच्छी बात है तो मुझे बताईए कि बंगाल ध्यान देना सभी लोग सभी के लिए सवाल है और उत्तर भारत क्या जो मूर्तियां बनती है इनमें अंतर होता है जास्मीन भी है तो मुझे बताईए जिस दुरुगा सुरुक्य बात कर रहा हूं तो बंगाल में उत्तर भारत में जो मूर्ति बनता है मां दुरुगा कुछ में कुछ अंतर है है क्यांतर होता है क्या अंतर होता है पता नहीं है जो लोगा बताता हूं देखो देखना जो उत्तर भारत में बिलकुल सही नगौन में दस हाथ होता यानि भुझा उत्रभात में आठी होता है यह अंतर होता ध्यान देना अब tao कि कि लग चीज़ां टिना कि भूझां चाहिंत ना ये नरे Catherine Jahr inning तो ध्यान देना कि जिसमें इस तरह भुजाएं आठ रो दस यह प्रतीक कि सकति का परिछाय के समझना इसलिए तो इनके उपर प्रभाव है निराला जी के उपर क्योंकि देखना कि जिस रामायन की हम बात कर रहे हैं ध्यान देना वह क्रित्रिवास के रामायन से नहीं लिया जिसमें इसलिए देखना कि जिस बंगाली में क्या है दुर्गा पूजा के अपना महतो है सक्ति का महतो है द्यान देना वहां पर दुर्गा सक्ति का प्रियोग होता है तो इसका प्रभाव है निराला के मन में पढ़ा क्यों कि निराला कि वहीं से बंगाल से ही है ध्यान द सभी लोग ध्यान से क्या करता हूं कि साहित जो है समझना मेरे बच्चों कोई विशाय नहीं है जिसीन तुम साहित को विशाय मान लोगे ना पढ़ नहीं पाऊगे साहित जीवन है को पनेते हैं कि समप्वेधिवन है कि तुमहारे आस-पास का वीमर्ष है यह विसय तुम्हें बहुत ही आसान लगेगा कभी लिए तुम्हें कुछ नया पढ़ना है कुछ पढ़ना है तुम बहुत ही साधारन जीवन से अपने आपको जोड़कर इस कविता को कहानी को पाने सो बहुत अच्छ समझ सकते हो पढ़ सकते हो ठीक है अब नीज अंतर यह है कि देखो मेरी बात सुनना एक विमर्स है समझ ना एक विमर्स होता है जैसे तुम हम लोग कार्तिक जी की पूझा करते हैं याद है आपको कार्तिक हम उत्तर भारत इनकी पूझा नहीं होती उतनी जाद ध्यान देना दक्षी भारत जाओगे इनको मुरुगन बोलते हैं मुरुगन याद आ रहा है मुरुगन देवेंदर जी आज आपकी पहले क्लास कौन से क्लास है आज ही कंप्लेट कर लेंगे का ओप्षिनल अरे पढ़िए पढ़िए पहले यहां पर आए कुछ क्लास किये हैं तो न बताएंगे देखिए जास्मीन की बिदा जी मुरुटी बनाते हैं बिल्कुल मेले मुरुटी अपना अपना च्छेतरी विमर्स होता है जो सक्ति का स्वरूप है तो भी बंगला में ध्यान देना है लाकि दुर्गा कि इतने नौ स्वरूप होते हैं नौ सक्ति से लिए जाते हैं तो यह बाते किलिए रहे सब को मैं आगे बढ़ूं चलिए जो महत्तमुन बाते बता रहे। जब आपके जीए संगर्स आता है उत्सा बहुत जरूरी है ध्यान देना जैसे तुम लोग जब त्यारी में हो सामने किroe बहुत होगा कि तुम्हारा मनोबन नीचे जाए कि यहां तक ना जब तुम कारे करोगे न कोई कारे का स्वरूफी क्या है आपके अंदर संघर्स तनाव की स्थिति को लाएगा यह कारे करने की दिशा है कारे करो तभी स्थिति अगर कारे नहीं करोगे तो कुछ तनाव संघर्स आएगा ही नहीं तो राम के साथ भी चलिए अ आगे बढ़ते हैं यानि कि जिस संघर्स के मद्य उस्साह बढ़ाने के लिएक मधूर सपन प्रयाप्त होता है इससे देखना जब राम के मन में निरासा आते ऐसा भाव आता है उनका मनुबल नीचे गिरता है तो उनको याद आता है सीता से मिलन ध्यान देना देखो प्रेम क कितना बढ़िया सुंदर द्रिश यहां पर कल्पित कर रहे हैं निराला जी कि जिस तरह एक निरासा का भाव आता है उनका मनुबल गिलता है राम का तो याद करते हैं सीता के साथ प्रथम मिलन का द्रिश जब वो मिथला जाते हैं और आपको सब को पता है कि उपवर्मन की पहली मुलाकात होती है जब धनुस को तोड़ते हैं उसे पहले पहली मुलाकात ही होती है तो उस जब द्रिश्चों को याद कते है यानि कि नैनों से नैनों का संभासन समझना वो द्रिश को याद करते हैं यदि किसी ने ऐसा गुप्त संभाद किया है तो बड़ी अच्छ अपनिये हैं वह वह दोनों जो है वही समझ सकते हैं समझ यह अब सबी लोग अपना अच्छेतरी विमर्स बंद कीजिए कविता बनी है यानि कि इस तरह क्या सकते हो कि जब यह भाव उत्पन होता है उनकी जोको याद करते हैं तो उनके हीरदय में एक विजय भाव का संचार हो जाता है उनको याद आता है वह दृष्श तो मन एदम पुलकित हो जाता है और इस तरह इस कविता के माधियम से निराला ने उस मनोभाव को अंकित करने कोशिस की है कि किस तरह जो राम है वो उस निरासा में है लेकिन उस बिच एक उर्जा को ढूंड रहे हैं और यह दिखाई देता है उनको अपने उस सपन के माधियां से लेकिन देखना थोड़ी देर बाद ही पुल्कित करता है तुमारे अंदर आनंद का संचार करता है ध्यान देना तो इस तरह से क्या होता है तुमारे अंदर ने विजय का भाव आता है तुम पुना कारिक करने के लिए क्या होते है आगे बढ़ते हो लेकिन पुना जब तुमारा संगर्स तुमारे सामने आता है और आवी राम के साथ आ रहा है कि उन्हें उद्ध्र की स्थित निकल पड़ते हैं, देखो राम को यहाँ पे रोता हुआ दिखा रहे मेरे बच्चो ध्यान सुनना, यहाँ पे राम को नों ने रोता हुआ भी दिखाया है देखो कि जिस राम के और लोग सक्ति के हम बात करता है थाथ, एक मानव जो अपने जीवन के स्यथा से जूचता हुआ उसके आउंकों में आंसु मा आता है बच्ची यादतना, आंसु आना कभी सिर्फ कमजूरी का भी प्राय नहीं होता है समझना मेरे बच्चो आंसु आना कहीं से भी सिर्फ कमजूरी का भी प्राय नहीं है वो उनी स्मृत्यों का भी प्राय है वो आपकी भावनाओं का वरण है इसलिए बच्च यादतना जो भावनाओं में होगा वह यातनाओं में होगा समझना यानि जो भावनाओं में होगा वह यातनाओं में होगा किलियर है इसलिए देखना कि जब राम के सिती होती है तो हनुमान विकल हो जाते हैं यह वह व्यकूल हो जाते हैं और इस तरह उनके मन की जो व्यकूलता है वह कहीं ने कहीं निराला के सब्दों में उस प्रले के अनुभूती को दरसाता है और देखना एस सिती में सीव चिंदित होकर देवी को सुझाते हैं कि वह बुद्धिमता से काम ले राम जिस निरासा में हैं जो व्यकूलता है तो सीवी इस बाते चिंदित हो जाते हैं क्योंकि वो तो रुद्र के उतार है अनुमान जी किसके रुद्र के उतार है न कौन बताएगा रूद्र के कितने उतार हैं कौन बताएगा नमस्ते अतुल सब भूल गए क्या बिल्कुर सुर्या बहुत सही जो क्लास में कंट्यूनर उसको पता रहेगा यानि की 11 अब जब राम इस तरह होते हैं तो अनुमान के अंदर विकलता आती है इस पर सीव को भी अनुभूती होती हो चिंदित होता आते हैं और कहते हैं उनसे सीक्ति से कि बुद्धिमता से काम लो रगुनंदन की आग्या और सेवाधर में याद दिलाकर देवी हनुमान को सांथ करती है ध्यान देना और दूसरी विभिशन राम को उनके और उनकी सेना का बहुबल याद दिलाकर उन्हें प्रोसाहित करने का प्रयास करते हैं अर्था जिस राम सिति में है जो आशू निकल रहे हैं अर्था जिस प्राजय बोध आ रहा है ध्यान देना तो उसी बात को यहाँ पर जो है हरुमान पताते हैं और सीवी चिंतित होते हैं और सक्ति को भेशते हैं दूसरी वर देखना अभीवी सन राम कोन के उनकी सेना का बहुबल याद दिलाकर उन्हें प्रोसाहित कहने का प्रयास करते हैं लेकिन इससे भी राम पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है उनकी चिंता तो इसी बात में है कि सक्ति तो रावन के पक्ष में है ऐसे में तो मात्र नर वान राक्षो सुका नहीं रहा होगा अब हनमान जी का नंबर कौन सा मुझे नहीं पता है ठीक है मैं वह हिंदू धर्म क्या माइथिलोजिकल नहीं हूं ठीक है चलिए वह इंपॉर्टेंट नहीं हो सब की जमत करो अब समझना की भाव समझना इसके विताकी की युदि की निरासा क्या रहा वा देखना राम सक्ती की पुजा से पहले अंत में地 में ध्यान देना राम की सक्ती पुजा पुजा कर रहे हैं और जब पुजा स्माप्त होने वाला होता है उससे पहले ही देखना राम फिर से निराज दिखाई देते हैं ध्यानते न यह महत्वून्स कीज़े बता रगे होना चाहिए देखना पहली निराज़ा मातर घटनाओं से हैं वहीं जो दूसरी निरासा है वह श्वयम शक्ति और तीसरी निरासा श्वयम के जीवन से है यानि तीन तरह की निरासा दिखाएदे इनको क्योंकि सक्ति पूजा से पूर्देखना राम देवी के विधान से नाराज है उनकी दिवासा इस बात से है कि अधर्मी होने के बावजूद वह रामकस रावन का साथ क्यों दे रही है इसलिए वे अपनी वेथा कहते ही है सक्ति के प्रभाग कारण उनकी सेना निस्फल हुई है और उनके हंस्त भी कशवते सक्ति के दृष्टि कारण बाण चलाते चलाते रुख गहते हैं समझना यानि कि जो निरासा किस तरह दिखाई दे रहा है इसलिए देखना सक्ति और रावन की संधी का निराला ब्ला सूंदर वर्णन कहते हैं समझना जो भाव है उनके अनुसार सक्ति क्या है एक चंद्र की भाति है जो रावन रुपी दाव को स्वेम में लेने के बाद भी अपने तेज से वंचित निध्यान देना जो रावन का पक्ष ले रही है वो एक चंद्र की भाति है जो रावन रुपी दाव को स्वेम में लेने के बाद भी अपने तेज से वंचित नहीं होती है इसलिए देखना जामुँद जो है जिने निरालापनी कविता में क्या बोलते है जामुआन बोलते है यादा रापनी वह राम की इस निरासा को दूर करते है और कहते हैं सुनना कि जब रावन असुद्ध होकर सक्ति को प्राप्त कर सकता है तो राम निश्चित ही सक्ति का वरदान उसको अरजित करने के आप योग्य है समझ ना कि जामुआन यही बात किसके बताते हैं राम को और यह बती महत्मुन बात बता रहो बच्चो ध्यान सुनना पूरी कविता का मैं फिर से रिपेट करहा हूं बहुत ही अच्छी कविता है UPSC हमेशा प्रश्ण पूछ रहा है और यह कविता आपको अच्छे से होना चाहिए और सारी बाते आपको एक किताब एक नोट्स में नहीं मिलेगे मेरी बात मान लो तुम किसी के नोट्स के भरोसे पड़े हो तो वह नोट्स नोट्स रह जाएगा वो नोट्स तुमारे किसी का काम कर यहाँ जख लेगा यदि नोट्स से ही सब कुछ हो जाता तो जो बच्चे वास्तों में टॉप करने पढ़ते हैं तो क्यों अच्छे सिक्षक से जोड़न और वास्तों में सिक्षक का भी प्राइव भी खास के जो ओफिनल में टीचर को उतना गहरा होना पड़ता है यदि उतना गहराई में नहीं है तो UPSC में आपको अच्छे मार्क्स नहीं दिला पाएगा तीन सब प्लस की जो संकल अपना है वह सिक्षक आपको नहीं दिला सकता है और उपरी तोर पे बातों से कभी भी ओफिनल में मार्क्स नहीं आएगे इसलिमें इतने गहराई में आप लोगको उतार रहा हूँ अभी आप लोग गहराई में उत्तर रहे हैं आप लोगको दिक्कत हो रही है लेकिन आगे चल कि ये गहराई आपको समझ मैंगी और ये गहराई आपको निसंदे आगे लजाएगे चलिए आगे बढ़ते हैं यानि कि निराला जिश जामुन की हम बात करते हैं वो राम की निरासा को दूर करते हैं वो कहते हैं कि यदि रावन असुद्ध होकर सक्ति को प्राप्त कर सकता है तो निश्चा ही सक्ति के वरदान के आप भी काबिल है जैसे आज की तोर में देखू न, क्या है, कुछ ऐसी सकतिया है न, जो नया नया है, धर्म धर्म, वो लोग सक्सेज हो रहे हैं, तो मैं नहीं लगए कि, अरे यार, जब वोड़ोग हो रहे हैं, तो हम क्यों नहीं हो सकते हैं, समझना, इसलिए तो कहते हैं कि यानि कि यह दिलावन अराधन कर रहा है तो आप देल अराधन करो यहां CPC पूश्च चुका है व्याख्या आपको बता दिया हूँ समझना मैं आगे बताऊंगा दिर्ड अराधन आधन क्या एक फिर से यानि कि एक तरीके से कह सकते हो कि जिस तरह जो जामौन्त है समझना वह अराधन के बदले जिस अराधन की बात करें क्या एक टरीके समाने वासा में कओ इट के बाप पत्थर देने से लिए समझना मैं वहीड़े को क्या जिन्दा करना है और राम को यूद्र करने की यह बात जामौन कहते है इसलिए देखना वह नौ दुनों की सक्ति पुजा करते हैं ध्यान देना अभी नौराती चलने वाला है यादा रहा है इस तरह से देखना कि पुजा की ज़़ापती को बढ़ती वे जरा राम जब अंतिम उसमें निलकमल चड़ाना ध्यान देना सक्ति को परसंद करने के लिए निलकमल चड़ाना होता है तो जब यह मैं पहले बता थे कि राम कंदर तीन तरह की निरासा एक तो पुजा से पहले भी और पुजा के अंतिम जब पहुंचते समभी तब भी उनकंदर निरासा आती है क्यों कि देखना जब राम अंतिम निलकमल को चड़ाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं तब उनके हाथ कुछ नहीं लगता है और इस तरह उनका ध्यांग भंग हो जाता है और असिद्धी की विचार से इसका विता में घटना करा में तीसरी बार उनको निरासा आती है ध्यान देना निरासा कोई ऐसी वस्तिती है ऐसी मनोभाव है जो प्रतेग मानों के मन में आता है वो प्रतेग मानों के जीवन विमर्ष के एक हिस्सा है मазियों कि इस निराशा के माधियम से कहीं नहीं मनुस्का अपने विमस्त के पुहूंचता है है अरे जोज़ने कि घटनाओं से अपने अयोग वेक्ती के साथ अच्छा होते हुए देखकर होने वाली निराशा सभी ने महसूस के शा शाले हो तो यहां भी देखो किस मनोभावों को जागर कर रहे हैं निराला जी और वो कह रहे हैं कि निरासा तो एक मानवी गुन है घटनाओं और अपने से योग वेक्ति के साथ अच्छा होते हुए देखकर जो निरासा है वो सभी ने महसूस किया होगा लेकिन राम को तो तीसरी बा एक सकरात्मक पहलू होता है समझना वो तुम्हारा भी मर्स है कि तुम उसे कितना सकरात्मक ले रहो प्रते घटना करो यानि इसलिए कहते हैं कि धिक जीवन को जो पाया ही आया विरोध सुनना धिक जीवन को जो पाता ही आया विरोध धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया बिरोध यानि कि क्याने काई प्राय क्या है ति कार है मुझे से जीवन पर सुनना यानि कि जो पंक्तिया हमने पढ़ा उन पंक्तियों के धार पर क्या सकते हैं कि राम जीवन भर झेले गए दुख और साधनों के लिए कि राम जो है जीवन भर झेले गए दुख और साधनों के लिए किये गए संगरस की निरासा जलक पड़ती कहते हैं कि जीवन में कभी भी मैं उन साधनों का प्रयोग नहीं किया जो क्या है अनैतिक है तुम कभी सोचते हो ना क्यार मैं तो जीवन भर क्या अच्छा इंसान बन है फिर मेरे सामने ऐसे स्धिति की बन रहे हैं है के कि इसलिए कहते हैं कि अंत में फल मिले तो संगर्स और दुख सब सुखकार होते हैं ध्यान देना जब आप संगर्स दुख जेल रहा हो फिर भी आपको फल नशन ले तöhसंगर्स दुख्र सब बेकार होते हैं तो राम कमन भी यह बात आ रहा है कि अब मैं जब पूजा कर रहा हूँ और सक्ति के राधना का मेरा क्या है अंतिम शमय आ रहा है तब ऐसी मेरा सा क्यों समझना कितना मानुविये प्रतीक है ये भावनाओं का यानि राम के माध्यम से वास्तों में हुआ हमारे और तुम्हारे उस मनह इस्तिती को वास्तों में उजागर कर रहे है लेकिन देखना सक्ति के साधन में खुद को भी फल मानने से राम के मर में पिछलों विरोधों का रहे एक टीस उट जाती है लेकिन देखना राम में एक अजीब सी बात है कि राम का मन एक था जो संघर्ष के बाद भी नहीं ठकता है और वह बलिदान करने के लिए तत्परता ध्यान देना ये पंक्ती इसलिए तुम्हें भी कहता हूँ निरास मत हो लगातार लक्ष के प्रतिक केंद्रित रहो ध्यान देना और निसंदे तुम्हें लक्ष मिलेगा पर तुम्हारा मन हमेशाब क्या होना चाहिए संघर्ष के लिए तयार होना चाहिए तुम्हें अपना विमर्स देखना होगा इससे राम निरास नहीं हो रहे हैं ठक नहीं रहे हैं वो बलिदान करने के तक पर थे उससे उन्हें वो याद आता है कि उनकी मात उनको राजीव नयन कहती थी ध्यान देना जब अंतिम निलकमल चड़ाना होता है उनकी मात उनको राजीव नयन कहके पुगारती थी यानि कमल जैसे नयनों वाला तब उनके मन में उठता है अब मैं इन्ही जो नयन है इन्हें को मैं चड़ाऊंगा देवी मा के सचर्णों में और मैं सक्तियर्जित करऊंगा समझना इसलिए बोलता हूँ तुम्हारे पास जब तुम सबसे ज़्यादा निरास होते हैं ध्यान देना अपने जीवन में जब तुम अपने जीवन के सबसे निरास में समय में होते हो अपने संघर्स में समय में होते हैं याद रखना इसका मतलब तुम अपनी मंजिल तक पहुँचने वाला हो अगर इसी वक्त हम हमेशा ज़्यादा निरास होते हैं जब मंजिल के बहुत करीब पहुंचेगे तब तुम्हारे अंदर भाव आता है बहुत ज़्यादा निरास आगा बहुत संघस किसी तुम्हें दिखाई देगी याद रखें ना को राजी नियां दिखू याशी का इक टरμोलोजी नहीं बोल सकते हो क्या हमति क्यी बार हमारे मान होती है हमारे सरी की जितनी भाव भंगीमा है उसकी तूलुना क्या करती है वो बहुत बड़े उमर्ज से करती है ध्यान देना तो इनको भी याद आता है कि इनकी मा उनके अनैनों को राजी उन्यान करता कमल पुस्प की तरह चुकि निलकमल चड़ाना होता है सक्ति के अराधना में तो इनके बाद जो अन्तिम निलकमल होता है वो क्या होता है कोई ले जाता है इंके सामने सोजल होता है अब अन्तिम निलकमल जब तक नहीं किराएंगे तब तक क्या हो अराधना पूरी नहीं होगी तो उस अराधना को पूरा करने में यह अपने इन आखों का बड़िदान करने कोशिस करते हैं समझना और जब ये सोचते हैं मन में कि नहीं अब मुझे ये अर्पित कर देना है और जैसे अपना तिर उठाते हैं सकती प्रकट हो जाती है और ध्यान देना सकत जब प्रकट होती है तो आसिज देकर उनके सरीर में लीन हो जाती है ध्यान देना जिस तरह रावन को तो अंक में यानि गोद में ली होते लेकिन राम के हिर्दय में आ जाती है इनके सरी में लीन हो जाती है एक तरीके से पूरी कविता की इस तरह से ब्याख्या और कविता की पूरी बाते बताएं आप लोगों को clear रहें, पुरी कथाना के तरीक से बता दिया, मैं पुरे भाव बता दिया, किसी कोई सवाल, इंट्रेस्टिंग लग रहा एक कविता, सबी लोग एक पर मुझे message कीजिए, बताईए, यासिका, देखो, मैं जितनी बाते बता समझ माया, बिल्कुल आउनी, इस नरोंनेगा, इस परोमन को, यह रचना है, मैं थे लिशन गूपत की, यह मैं PDF आप लोगों को send कर दूँगा, ध्यान सुनना, और PDF send करने के बाद उसमें देख लेना, ठीक है, और जो बाते बता हैं, उसमें कुछ point वाई लिखा करो, लिखते हो बहुत अच्छी बात है, मैं एक दिन प्लान बना रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि मैं आप लोगों को एक class लूँगा, कि notes जो भी पढ़ रहे हो, हिंदी ही नहीं, कोई भी विषय पढ़ रहे हो, जैसे आप मालो हिंदी पढ़ रहे हो, टो आपके जो पढ़ने की शैली है, उस सैली से कैसे note बनाओ? यानि कि जैसे मैं बतारहूं हूँ, जैसे मैं पढ़ता हूँ तो आर्टिकल है इतना बड़ा ध्यान देना, इसने इसका इतना वड़ा आर्टिकल है तो मैं इसको इतना कर देता हूं बस क्योंकि आपके पास ध्यान देना तयारी के दौरान इतना सार पढ़ना होता है और को समेटना होता है इतने में जरूरी है समेटना नहीं समेट हो कि यूपेसी क्या है 150 सब्द, जाद सवा 20 सब्द में लिखना होता है, ध्यान देना देखो, चंदन, मैं हमेसे कहां हूँ, जब दिस्कसि लिया हृए था, सिलेबस के ध्यान देना जब मैंने सिलेबस के लिज़ा विडियो पढ़ा हुए या फिर मैंने तैयारी को लेकर बातें की थी मैं कभी भी ख्याली पुलाव वाली बात नहीं कहता ध्यान देना मैं ख्याली पुलाव त्यार नहीं करवाता हूँ आपको मूल किताबे पढ़नी चाहिए मैं फिर सरीपिट कर रहा हूँ मूल किताबे पढ़ोगे तो सब्दों से अउगत होगे सहित से ओगत होंगे, वीचारों से ओगत होंगे, उससे ओगत होने के बाद यदि क्लास्रूम में पहुंचते हो, तो teacher की बाद तुम्हें और गंभीरता नहीं ज़ाराएंगी, तुम teacher को पकड़ सकते हो, तुम्हारा जब 2 साल तैरी हो जाता है तुम्हें समझ मेता है खड़ और या iç see कि या तैस समझें तो मुल्ड के ला बच्ल नपचे बीलगुल पढ गए से विग सतारे से तुम्हें की मेरे नहीं मेरे क्लास से होना मेरे मेरे कलास से विजियेशन करने चल्मताह विकास होगा तुम उस वीमर्स तक पहुंच सकते हो ध्यान देना क्यों कि यूपीएस्टी है मेरे बच्चों ये कोई क्लास एकड़मी की एकजाम नहीं है यहां पर आपकी लड़ाई कोई लोगों से ज्यान देना बिलकूर मैं सब्सक्राइब करते हैं कि आपके लिए बेहतर क्या है मुझे फर्क इस बात तो नहीं पढ़ता है कि आप मुसे खुस है नाराज है क्योंकि मैं आपको सिफ खुस करने के लिए नहीं पढ़ा सकता है आप अभी खुस हो सकते हो आगे चलके खुसी आपके लिए खतनाक हो जाएगी ध्यान देना इसलिए UPSC आपके लिखा है ना आपके लिए चमता का क्या होना चाहिए विकास होना चाहिए जैसाफ लेकिन बहुत सार नुकसान भी है वादा रहा हूं क्योंकि जितना और फ्लाइं क्लास में अटेंटिव होते हैं मेरे ओफ लाइन क्लास में कोई बच्चा इधास अफ देखता नहीं देख नहीं पाता है सिधा मेरे तरब निगाह होता है इतनी गंभीरता होती दने और वहां पर तुम्हें कविता जब पढ़ाओंगा पढ़ाता हूं ना कविता ऊफलाइन में तो बच्चों से खुद गवाता हूं जुम जाते हैं कलास मतलब बोलाना इस विसय पढ़ रहे हैं कि मैं तुम्हें बेवकूब बना के मुझे रास्ता नहीं तुम्हें तैय करवाना है क्योंकि आपकी लड़ाई लंबी है समझेगा मैं नोट्स पे आऊंगा एक हिल्प करूंगा बताऊंगा कि सायद इस तरह से नोट्स बना से नोट्स बनाने का मतलब क्या ध्यान देना उसकी प्रमुक बात यह है कि नोट्स का मतलब आप इतना पढ़ रहे हो उसको कितना सिमित दाइरे में ला सको और जो मूल बाते हैं उस उसको क्या करो लिख सको कि अपने सब्द में विस्तार कर को, ध्यान देन, क्यों कि, जैंड सुसर्ण नोर्स में क्या करना आपको , बिल्कुल चलिए तो आप लोग कोई दिक्कत तो नहीं है मैं आगे बढ़ू क्लास सब आगे ले चलो देखो जैसे माल लोग एक बात है माल लोग किसी के फालोवर या बच्चे कितने है वन मिलियन है ध्यान दिना अब माल लोग मेरे फालोवर बीस ही है ध्यान देना लेकिन मेरे बीस मेसे दी मेरे दो बच्चे 300 से ज़्यादा नंबर ला दिये 350 ला दिये अगे इनकी मिलियन फालोवर हैं लेकिन नंबर ही ला आ पा रहे हैं तो कौन ज़्यादा हुआ बढ़िया मुझे बताओ समझना कौन बेतर हुआ मुझे भीड़ नहीं चाहिए मुझे विमर्ज करने वारे लोग चाहिए और यही लोग आदे हैं रिजन टलाते हैं यह दब इस पष्ट बात कहरो मैं कोई रागले लेप नहीं है यह बात सत्य हैं देख लो हर साल कितने लाखों लोग जामें बैठते हैं अकर क्यों और रहा जाते हैं सोचते हो कभी विमर्ज इसलिए बोलता हूँ कि संघर्ष के पत पे आगे बढ़ो यह राम नवीन कोई और नहीं तुम्हारे इन नाम है समझे मैं एक दिन बोला हूँ राम पे मैं स्पेसल क्लास लूँगा इसमें बताया हैं सब की चर्चा करूँगा किस के राम तुलसी के राम बालमिकी के राम कभीर के राम केसव के राम निरारा के राम आधनी के राम तमाम में राम पर चाचा करूँगा कि राम पर कितनी सारी किताब है लिखी गई है मेरे पढ़ाने के सहले बच्छो बहुत विसिष्ट है जिस दिन समाज मा जाग तुम लोग बहुत अच्छा लगेगा एक्जाम औरिंटेड बिल्कुल सुर्या हो सकता है नाम तुम्हारा है आएगा बहुत लोग को आएगा नाम चलो मैं आगे बढ़ता हूँ बहुत होगे तो दकी बाते चलिए कि अगे चलिए इससे पहले मैं आपको प्रकृति को तुम्हारा साथ कुछ बाते क्लिए कर देता हूँ ना उतनी बाते प्रदेगा देखना कि मैंने पेन कहां रग दिया देखना कि जैसे ही राम अपनी प्रकृति का जो बाह प्रकृति ध्यान देना मैं जिस प्रकृति के तुलना किया था अर्थात छैवादी जिस आंत्रिक और बाह प्रकृति के बात कर रहें ध्यान देना इस आंतरिक और बाहर प्रकृति के बात करें जब संतुरुन ब्राप्त कर लेते हैं राम मैंने देखा कि सरह पूजाव करते हैं और आधना हो जाती है तो जब एक सामझे से बना लेते हैं आंतरिक और बाहर से तो क्या होता है, उनकी निरासा दूर हो जाती है, ध्यान देना, निरासा क्या होती है, उनकी दूर हो जाती है, तुम्हें बच्चों अपनी निरासा इसी तरह दूर करनी है, मैं हमेसा कहता हूँ, कुछ लोग होगे, ध्यान देना, जो बाते बताने वाला हूँ, कुछ लोग चाहूंगे प्रेन में महसूस होता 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 है कि तुम में डिया फोर सब लोगों को ठाकेक हो दिखो दोनों का आपस मैं मैं जब डिसक्स किया था तो ध्ञान यहा देना कि टेंगो अगया बाता है इसमें आपको बताया था 100 नमबर का व्याक्या है ध्यान देना यहां से माक्स आप खीश सकते हो अधिकना भासा खंड है यहां पर जाधा नमबर ला सकते हो सव सूपर असपास दोनों में तो इन दोनों को अच्छे से करना है ध्यान देना इसलिए पेपर वन पेपर टू की बात नहीं है इन दुन में बहतर आंक ला सकते हो उसके बाद एवरेज भी उहां पर करते हो ना ता आराम से आपके 300 नंबर आ जाते हैं समझना यह भी मर्स है गुड़ाप्टर नों आसा बहुत देर कर दिवाज समझना सब्सक्राइब निरासा दूर किया राम तुम्हारे मन में की निरासा हो तुम्हें लगता है तुम प्र nieuग से अभागे इंसान हो और यहां करता हैं तुम लोग कि कि वहीं बाई-पास से आया नहीं है तो या दखना बच्चो यह सब छनभंगुरता है कि सब केमिकल लोचा है समझे हैं तो यह राम जिस निरासा में है उस निरासा को जब राम अपने अंतरिक प्रकृति और बाहर प्रकृति से खुद को जोड़ नहीं पाते हो, उस दिन तुम निरास होते हो, तुम निरास है कि वज़ा ही होती है, इसलिए ढूंड़ो कि तुम्हारा आंत्रिक प्रकिर्ति क्या है, और तुम्हारी बाहे प्रकिर्ति क्या है, दोनों के मद्ध क्या करो, जुड़ाव करो, उस दिन तुम् समझना इस तरह तुम क्या बढ़ोगे आगे बढ़ जाओगे तुम्हें कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगे चलो मैं राम की तरह बढ़ता हूं तो राम यानि कि जिस आंत्रिक और प्रकृतिस कुछ संतुलों निरासा को दूर करते हैं यानि रचना क्या संकेत देती है कि सक्ति का प्रया क्या है क्या है यानि कि सक्ति कुछ और नहीं सक्ति का प्रया है कि राम ने प्रकृति की सक्ति क्या किया है उसके स्वरूब को मांद लिया है यानि कि जहिर है वह एक तरीके से भावनाओ और बौधिक्ता में सामजस से कर रहे हैं ध्यान देना बच्चो इसका भी पड़ाए क्या है कि वह एक तरफ भावनाओ और बौधिक्ता कि क्या है सामंजस से बनाते हैं हमने कमाई नहीं पढ़ा था और आपको याद रहा ना कि पेपर फोर्थ में जब आपका इथिक्स का जो पेपर फोर्थ है जी एस का पढ़ना है ना इमोस्नल इंटेलिजेंस याद रहा है तो सारी बाते आपको इसली बुरूरा आपको बहुत यहां से सीखने को मिलेगा पेपर फोर्थ के लिए पेपर फोर्थ के बहुत सारे हिस्से पढ़ाता हूं ठीक है सारे चीज़ नहीं पढ़ाता हूं जानुशकर में क्योंकि वह अल एसे में आपको 170 माक्स लाना है ध्यान देना और आपको फूर्थ में 120 के नंबर आस पास ला सकते हूं इस तरह बतारों मैं इन तीजों तीन चीजों के मादिर से आपको बेहतर अंग दिलवा सकता हूं या देखना उसके बाद आप एक जनरल एवरेज नंबर लाना बाकी में आप आराम स्टॉप कर जाओगे आपका तैयारी स्मार्ट होना चाहिए इसमार्ट तैयारी होनी चाहिए समझना यानि कि राम उस भावनाओं और बोधित्ता का सामझत से बनाते है या देखना जितने जाद तुलना करोगे न मैं इतनी त्यादिक बाते तुलनात में बताने तो मैं कभी पढ़ाने मेरा तरीका सटिक होता है पर उस तरह सटिक नह जुदा नहीं होती उसमें कई गंभीरता होती है बहुत सारे आयाम भतातों आपको कविता हों का तो कियाद रखना कि सब लोग व्याख्यक करेंगे तो कितना कहिए है । 10 में कम सी कम तुम्हें च्छे से 17 न मोर लाना है था-थान-देना है मिनिम आ यानि कि उन्होंने उस बहुद इकता और भावनék च्पता से बना लिया था यानि कि समझना कैसे राम क्या कहते हैं उन्हाय यहां पे राम देखना पारवती ध्यान-देना बहुत बड़ी वाद बता रहा हूं राम जो है परवत को परवती मान लेते हैं ध्यान देना परवत को ही परवती मान लेते हैं और देखना प्रकिर्ति का मान वे करन हो रहा है परवत को ही परवती मान लेते हैं यानि उस तरह परवती का देह मान लेते हैं द्यान देना बहुत बढ़े चीज़ बताने वाला हूं यानि परवत को परवती का देह मान लेते हैं और देखना जो परवत के नीचे मान ले परवत है द्यान देना इसको यह नों क्या मान लिया परवती मान लिया परवती का देह मान लिया समझना नीचे क्या हो रहा है सागर उठा है, लहरे उठा हैं सागर की, कविता के नुसारा, ध्यान देना, यानि कि जो परवत की नीचे जो गरजने वाले सागर को क्या मान लेते हैं, सिंग की सवारी मान लेते हैं, देखो कितनी बड़ियां संकलपना है, यानि अपने दुख को क्या मान लो तुम लोग, जिए उनका इप्राया मान लो, देखो, यानि इस कविता में जो भाव है, यानि जिस परवत की बात करें, उसी को राम परवती का देह मान लेते हैं, और जो सागर की हिलोरे, जो उनको की सवारी मान लेते हैं, और आकास को, जो आकास ता लिए न, उपर जो आकास से पूरा इस्थैरी फैला हुआ, ध्यान देना, इसे परवती का मस्तक मान लेते हैं, यह देह हो गया, यह मस्तक को यिसे सवारी है, सिंग ध्यान देना, और जो द eerste दिसाय न, ध्यान दिस giàए है मान लो उपर नीचे आगे पीछ जितनी दस दिसा है न दियां देने ये दस दिसा है इसे दस दिसा है यहीं से याद आ रहा है बंगाल में दस भुजा इसी को मादरुगा का दस भुजा मान लेते हैं ऐसी व्यक्त कहीं नहीं मिले किसी किता में ढूंड लेना समझ लेना और यह संकलपना कुछ और नहीं यह संकलपना क्या है यह संकलपना प्रकृति के उस जिस परवत को परवतिक कलपना है और इसे ही क्या सक्ति की मौलिक कलपना कही गई है ध्यान देना इसी को सक्ति की मौलिक कलपना कही गई है इसे ही सक्ति की मौलिक कलपना कहा गया है यह बहुत ही महतुन बात बता है आप लोगों को में सबको क्लियर है कि सक्ति के मौलिक कलपनात क्या है किसी भी महान टीचर का लेक्चर सुन सकते हो समझ में आ जाएगा बिल्कुल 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 तो क्लियरे सबको जितनी बाते बताया है को डाउट जिस सक्ति की मौलिक करपना के बात है क्या जो एक राम जो है वो मानते है जिस देंको जिस बिमर्स को जो जो निरासा का भाव था जिसको जो निरासा आ रहे थी उसे निरासा को क्या करते है सकरात्मक सोरूप में परिवर्तन करते है अच्छा लगा चलिए मैं आगे बढ़ते फिर चलिए आगे बढ़ते फिर इसलिए देखना कि राम की सक्ति पूजा में राम जितने लौकिक हमें दिखाई थे, मैं आपको दिखा रहा तब जितनी बाते बताया है, यानि इसमें लौकिक राम भी और लौकिक राम भी है, यानि राम जितने लौकिक है, राम उतने लौकिक भी है, यानि कि जितने राम आप एक तो लोकिक एक धीतन राम क्या है आध्यात्मिक है उतने ही राम क्या है बौधिक भी है यानि दोनों का सामज़त से हो रहा है इमोसिनल इंटेलिजेंस भावनाओं और बौधिकता का परिचाय का पताया है मैं आपको बताया था कि छायवादी क्या मानते है कि मनुष् पुन विकास तब तक है जब तक क्या है उसके अंदर देखो चायवादी क्या मान रहे हैं वो मानते हैं कि जो विकास है मनुष्ष का व mult संभव तब्षैन देना जब क्या होगा जब आध्यात्मिक चेतना है मिए चेतना है व έχ और उसका विग्यान सम्मत चेतना पोदिख्था और बोलते हैं विज्ञांसमत चेतना है सुंद्धिन का इनका अपस में क्या उस्वणन वैं हो एक प्रकृति के वह जोड़ रहा था एक यहां पर जोड़ा है लोकी को लोकी के साथ यह दोनों चेतना ही क्या है इन दोनों का सामान ज़स है वही तो विक इसका परचाвар के उनका कंवल दर चोडी भजाता है और राम को नहीं मिलता है तो क्या करते हैं साधना भंग नरी अपने क्या आँखों को तो यह बात को आप संकल्पित करके बता सकते हो राम को उस चेतना से नाम को उस विमार से इसले तो कहते हैं कि होगी जय होगी है पुरसुत्तम नमीन कह महा सकती राम के वंदन में हुईलीन समझना तो जिस राम की मौलिक और स्री लौकिक कल्पना है जिसको मैंने जोड़ यह अभी भासा खंड की चिंता क्यों कर रही है जो मैं भासा खंड पढ़ांगा चिंता करूंगा अभी पढ़ो अभी फोकस कर जोड़ी चल रहा है तो क्लियर रहे मेरे दोस्तों यहां पे सारी बाते चलो इस पर बात करेंगे जब हम आपकी बात जो है ना जब मैं रीतिकाल पढ़ाँगा तो मैं बहुत अच्छे से बात करूंगा बहुत मजाएगा सबको तब सारी बाते करेंगे चलो ठीक है अच्छी बात है सब लोग कर रहे हैं चलिए आईए चलिए पढ़ते हैं देखते हैं देखना कि जो आलोचक हैं वह मानते हैं कि जो च्छायवादी जो कवी हैं और भक्तिकालिन कवी हैं उनके मत ये लोक मांगली चेतना मैं आपको बताया तो शुरू में कल की क् साधना है चेतना है उससे बाते परदसिता है कल की क्लास याद करो सब लोग मैं दिखा देता हूं रिपीट करता हूं अप लोगों को देख जाएगा बहुत सारे स्लाइड है मैं आज सारे स्लाइड के पिडिये बना का आपको क्लास में टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा ठीक है चिंता मत करो सारी मैं दूंगा जो मैंने लिखा है नोट्स बनाये पूरा देखो मैंने कल बताया था आप लोगों को दिखाई देगा रिपीट कर देता हूं मैं देखो यह ना आचारे सुक्ल द्वारा प्रतिपादित लोक मंगल की साधना की कृति यह बात मैंने मैं आपको बताया थे कल तो वह यह आपस में सबको जुडाव है ध्यान देना यदि अच्छे नंबर लाना है तो आपको इन सारे विमर्शों तक पहुंचना होगा यह सारी बातें आप लोगों को करनी होंगे कि चलिए यानि कि जो हैं मानते हैं कि चायवादी और भक्तिकालिन कवियों में क्या है समता लोकमांगलिक चतना है किस तरह कहते हैं कि भक्तिकालिन कविता और जो चायवादी कविता उनमें एक समता दिखाई देते हैं समता क्या है लोकमांगलिक कि निराला क्या है वह राम के माध्यम से और इसका विता में क्या करने कोशिश कर रहे हैं लोग मांगले कि चेतना कोई जगाने कोशिश कर रहे हैं इसी का जुड़ाव किस से है अराधन और ध्यान दने इसका जुड़ाव किस से है अराधना और दिल अराधना से है कि यानि कि देखना कि एक तरफ कहते हैं कि जो जिड़ अराधन है जो राम कर रहे हैं कर चिंद कर पांगे कि यह जिड़ अराधन वह क्या है वो कुछ और नहीं वह क्या है यह लोकमंगल का भाव है यह क्या हुँसा भाव है यह लोकमंगल का भाव है समझ जाना और अराधन क्या है निजी हीतों के लिए किया जाने वले आधना है ध्यान देना निजी हित्थे तो स्वार्थगत जो रावन कर रहा है तभी तो जामुंत याद दिलाते हैं कि आप भी राम करो आप तो अच्छे इत्कली करने वाले हो जब कि राम क्या कर रहे है यहाँ पर दिल अराधन है कि इनके अंतर लुक मंगल की भावना है इनका कोई वेक्टर स्वार्थ नहीं है या उन निजी हित्थों का त्याब कर रहे है इनका इसलिए साधना को अराधन कहा गया है रावन सक्ति को अपने पक्ष में क्यों करना चाहता है ध्यान देना रावन सक्ति को पक्ष में क्यों करना चाहता है अपने निजी ही थे तो सब्ता को क्या करने के लिए प्राप्त करने के लिए जनता क्या करेगा भयाकरांद करेगा उस सक्ति से पर राम को तो ऐसा उद्देश नहीं है राम तो इसके माध्यम से क्या करता जाए लोक रञजन की भावन बिक्स्त करना चाहते हैं समझना यानि यही वज़ा है की राम किस राधना को ढृड़ अरधना कहा गया और रावन किस राधना को अराधना माद्र कहा गया तो ये अती महत्पून बात था इस कविता का जो आपको बताया क्या क्लियर है सबको कोई डाउट बिल्कुल कोई सवाल किसी का पुछी एक सवाल है तो के सब का गो कि बिल्कूल सब एक ही है न एक ही बात है चक "- अव ale ऑनपशस्टी कि क्या है जागरन है है किसे संधान ऑव नेश्टि का संधान है जो आपको और हमारे मन में उतता है उसकी बात कल मैंने आपको समझाया था कवीता में कल की लेक्चर में दिया आप भूल रहे होता हूं याद करूँ कि चलिए आगे बढ़ता हूं मैं कि बात समझ में आगे आपको इसलिए देखना वो दो बाते कहते हैं कि क्या है यानी कि अराधन क्या है आचार लोग मंतलम मानते हैं कि अराधन सिर्फ सगुन भक्ति की प्रकिर्या रहती है ध्यान देना यानी इसमें और बात क्या जोड़ सकते हो यह जो समझना मेरे बच्चों ध्यान से यानी अराधन है इसमें एक नया प्रण जोड़ सकते हो कि यह क्या है मात्र सिर्फ कसतो शगुन भक्ति धारा इसमें ध्यान देना आलोचक कहते हैं कि मात्र इसमें सगुन भक्ति का समावे इस है ध्यान देना यानी क्या सकतो सगुन भक्ति की प्रिक्रिया है यह एक तरीके सिर्फ अराधन लेकिन जो ध्रण अराधन है वो क्या है दोनों इसमें यानी शगुन भी है और निर्गुन भी है यानी इसमें अराधन क्या है इसमें शगुन भावा भी है निर्गुन अराधन अथा जिसमें क्या है योग वह भक्ति दोनों का समन में हो देखो जितना मैं तुलना करके पढ़ा रहा हूं यह दुद्द को लिख दो बहुत नम्हावी लेगा समझ पाए तो एक तरीके समय आप लोग को जिस सगुन निर्गुन से जोड़ा अराधन दिल अराधन को बिलकुल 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 चलिए वह मैं लगब इस कविता की वह सारी बातें कल की कलास क्लास के माध्यम से बता चुका आप लोगों को बहुत सारी बातें तो क्या सब को क्लियर है कोई डाउट है हुँ चलो देखना कि कुछ और महत्मुल बाते दातों देखना इस कविता में क्या है एक तरीके से नाटक की रूप है देखना तीन तरह की योजना दिखाई देगा इस कविता में तीन तरह की योजना दिखाई देगी आपको जो नाटक की होती है तीन तरह की योजना समझा देता देखो पहले दृस्व में क्या है कवीता कर जो पहला दृस्ष है उस तरह नाटक होता है प्रदिश्म यूद्ष का जित्रन है ध्यान देना कि दूसरे दृस्ष में क्या है दूसरा दिर्ष में दिखाई देगा आपको कि दोनों जो पक्ष हैं राम और राउन के उनकी सेना जो है युद के बाद लोड़ती भी दिखाई देगी तीसरी जो बात है वो क्या है एक तरीके से जो राम की साधना का दिर्ष है ध्यान देना की राम साधना कर रहे हैं उसाधना में क्या कर रहे हैं वो सारा दिर्ष है यानि की एक तरीसरी में क्या है एक नाटे संघर्स है इसका विता में तीन तरह की उजना है अब मैं पहला आपको बता जो नाटक मैंने पढ़ाया थे दिमें नाटक वाली क्लास आप लोग देखे होगे ध्यान देना जिसमें नाटक मैंने क्लास लिया हुआ है जो नहीं लिए हो उनको पता होना चाहिए मैं छे नाटक पढ़ा चुका हूँ मैं आपको बताया था कि जो पश्मी नाटक की विसेश्ता है नाटक वो प्रांत तो मानती किसको? संघर्स को तो चुकि इस कविता में भी इस तरह का संघर्स दिखाई दे रहा है पिर्फेश्ष संघर्स किया पश्मी नाटक की विसेश्ता है नाटक की विसेश्ता है? जाह सफल्ता के लिए राम क्या है? आसा निराऊसा के मद्धी हो रहे है और वो क्या है? समस्य ग्रस है और उस तरह जब कमलदल को चढ़ाते हैं तव सक्ति प्रसंड होती है अब देखना मैं आपको बताया था कि इस कविता का तीन अस्तर है देखो राम बिलास सर्मा कहते हैं ध्यान देना बहुत महत्मूं बात रहो तीन अस्तर पर कविता है पहला क्या है ध्यान देना राष्टिये चेतना यहनि कविता का भौक अस्तर क्या है तीन अस्तर है राश्चिर चेतना दूसरा क्या है निराला जी खुद की जो वेक्तिकत चेतना है उनकी मैंने आप लोग को क्लास लिया हुआ है याद आ रहा है कौन सी क्लास कविता की बैख्य कैसे करें तीसरा क्या है आपका कि जो जनता है जो राश्चिय जो पटल यानि जो समाजिक सांस्कृतिक अस्तर त्यानि कि भाव कत्ति नसर दिखाए देगा इसके विता मैं आपको बता भी चुका हूँ करें यानि ऐक तरीके से राष्चिय जनता में क्या है जो अंग्रिज योग के द्वारा जो पेश्की के चुनव थक गया है थग गया है पूरा भारत उसी को तो जगाने कोशिस कर रहे है ना चेतना भने कोशिस कर रहे है इसलिए तो राम का सहरा ले रहे है उनके माध्यम से उस चेतना का विकास कर रहे है कि हर बार चुनोती क्या होती है अलग होती है जो हम लड़ रहे हैं राष्टी प्राधिंता से हमारे सामने चुनोती हर बार अलग होती जिस तरह राम के सामने आ रहे है और उनसे ही लड़ने तथा बचने का उपाय करता है इसलिए हम क्या करते कभी असयोग अंदोलन देखो क करने यादा रहे हैं सभी से हो रहे हैं लेकिन किया होता है हमें चुनलवती है आप याद रखना तो राश्ण के चेतिना क्या हैं यह बात हो सब्सक्राइब तरह कि उसले हैं जो प्रियोगवाद प्रगतिवाद आ रहा है उससे लड़ रहें उस समय कि जो सहीतिक पटल पर जो लोग थे जो सहीतकार थे उनसे लटो अबजूज रहेते हैं ना ध्यान देना जो समाजिक दिखना दोनों ही अस्तुर पे निराला क्या होते हैं हतास हो जाते हैं निरास हो जाते हैं इसलिए देखना निराला एक पंक्ति कहते हैं सुनना यानि कि वह अपने साहितिक जीवन में क्या होते हैं निरास हो जाते हैं थ्यान देना बाते बताना पर चुब बहुत इंपॉर्टेंट है निरास हो जाते हैं हतास हो जाते हैं तो वो कहते हैं व्यर्थ हो गया जीवन व्यर्थ हो गया जीवन रन्वे मैं गया हाड रन्विम मैं गया हार इनकी कविता के भाव है मैं भाव बताने के कविता दूसरी कविता में जोड़ रहा हूं कहते हैं दुख ही जीवन की कथा रही दुख ही जीवन की कथा रही क्या कहूँ जो आज तक अब नहीं जो आज तक अब नहीं केरवा सबको सारी बात बिल्कुल बिल्कुल यह बात तक तुम्हें अच्छे मांक्स मिलेंगे तुम्हें जो बाते बताया आपको क्लियर है सभी को कब तक पढ़ना चाहते हो कि अब तक बना है हां बिल्कुल यह आसा इस प्रस्ण ऐसे नहीं था व्याक्या में पूछा हुआ है उससे बनने वाले प्रस्ण में लगबग मैंने इस राम की सक्ती पुझा के सारे विमर्ज समझें वो मैं आपको बता चुका हूँ समझें तो प्लीज जितनी क्लासे मैं किया हूँ इन सभी बातों का ध्यान रखना मैं लगबग सारे points आपको बताने कोशिस किया हूँ ठीक है देखो मैं एक बार आपको recall करा देता हूँ मैं PDF सेंड करूंगा आभी पूरी क्लास की कल की आज की दोनों मिलाकर अभी है ना और मैं लिखा हुआ आपको सेंड करूँ या बिना लिखा हूँ मुझे बता दो आप लोग जो मैंने हाँ से लिखा है इसको लिखा हूँ या ब आपके न लिखा वाला चलिए ओके ये सारी बाते मैंने आज हम लोग किये कर लोगे मैंने सारी बात ही किया था तो हमने करीब इसका विता पर अच्छा खास समय दिया है समझाने के लिए आप लोगों को ठीक है कि भी भी भेज़ दोंगा मैं आप लोग क्लास का जो रा फिडवैक मुझे आपके कंप्लीट होता है तो भी कमेंट ज़ाख c और करो तो सबी लोग कि छाले hunnay के बाद प्लीज लिख दिया करें सभी मुंजए अच्छा लगता है एक मुझे नवर शुदि अब मुझे एक बात था है अप लोग दो गें तो अच्छा होगा सभी लोग है ना तो अब मुझे एक बात आता है आप लोग किस कविताओं का जो व्याख्या है उम्हें प्रिवियस एर पेपर के माध्यम से भी कराऊंगा ठीक है तो जब अबी क्लास कंप्लीट होगा प्लीज सब लोग फिडबैक जरूर देदना मैसेज में है Jesus यहा हर बात को मैं कैसे कर सकता हूं पहुत सारी बाते होता इसे थीलच सब रावदकों निकलती है संदर में निकलता है मैं समझेगा तो मुझे बात बता है किकल जो क्लास्म में क्या पढ़ना चाहते हैं अब मैं आप लोग आप लोग क्या इच्छा है नाटक पढ़ा दिया लगवा आप लोग बहुत सारा मैंने कविता भी आधनी खंड कंप्लेट कर दिया है अब लोग में लिखता है अच्छा लइकिन लिखता हूं वह भी थी बढ़ यह टाबलेट को जैसे राइटिंग में इसफे हो जाती है यह तो राइटिंग में यह इसी नहीं है इसलिए जैसे में लिखता हूं देखो इसमें तोड़ा अच्छा से बनता नहीं है न चलो ठीक है किसी ने कहा कभीर सुर्जायसी को पकड़ो देखो बिल्कुल बिल्कुल स्याम बिल्कुल सिवाम बहुत सही बात बोले हो बात हमाई से तुम लोग को मैं कहता हूँ और ये तो सहित का विश्य है बिल्कुल नहीं सा नोट्स वाली क्लास में बिल्कुल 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 सही है तो किसी कोई सवाल है और किसी नोट्स पर पूछा है इसके लावब कोई सवाल है आप पूछलो आज की क्लास पे मैं भी हूँ है ना आपके सवाल में बिल्कुल देता हूँ मैं पूरी करता हूं कि सब के सवालों का जबाब दे सकूं कि आपको समझ मैं तभी मेरे प्रहाने के उद्देश भी है तो फिर से करा हूं मुझे फिडबैक क्लास जब खतम हो तो लाइफ चैट में नहीं और कमेंट में जरूर देना कल फिर मिलता हूं मैं नए टॉपिक साथ कुछ आपको सूचना मिल जाएगी टेलिग्राम पर हां मैं एप पे बहुत जल्द फिर से प्रीवेश से पेपर डिसकस करने वाला हूं तो प्लीज वहां ज को जल्द प्राइस हाइक होने वाला है तो प्लीज ओके सभी को मेरा प्यारवरा नमस्कार हम कर मिलते हैं